सब्सक्राइब किजिए निगा निट्स को और बेल आइकॉन को दबा कर दुनिया वरक्त की ताज़ा घबर्याद पाईए सबसे ज़िए नमस्कार दोस्तो रोहित शर्मा ने रचा इर्टिहास बनाए कई रीकॉड न्यूजीलंड के खिलाफ पिछले दो मैचों में आसफल रहे रोहित शर्मा के लिए ग्रीन पार्क स्टेडियम फिर लकी साबित हुआ तीसरे और निरनायक मुकाबले में रोहित का बला खूब चला 138 गेंदों में खेली 147 रन की धमाकेदार पारी न्यूजीलंड के खिलाफ पिछले दो मैचों में आसफल रहे रोहित शर्मा के लिए ग्रीन पार्क स्टेडियम फिर लकी साबित हुआ तीसरे और निरनायक मुकाबले में रोहित का बला खूब चला रोहित ने यहां 138 गेंदों में 147 रन की धमाकेदार पारी खेली वह ग्रीन पार्क पर अपने पुराने 150 रन का रिकॉड नहीं तोड़ पाये 147 के स्कोर पर कीवी गेंद बाज से इंटनर का शिकार होकर रोह रोहित ने 18 चोके और दो छकों के साथ कई रीकॉड भी अपने नाम कर लिये वन दे के एरियर का 15 गांश तक जड़ रोहित ने टीम इंडिया को 337 रन के स्कोर तक पहुचाने में आहम भूमिका आदा की विराठ के साथ दूसरे विकेट के लिए 230 रन की साजेदारी की रोह रोहित शर्मा अपनी इस पारी के दोरान रोहित ने वन दे क्रिकेट में 150 चखे पूरे कर लिये वह दुनिया में सबसे तेजी से 150 चखे लगाने के मामले में दूसरे नमबर पर हैं पहले नमबर पर पाकिस्तानी बलेबाज शाहिद आक्रीदी हैं आक्रीदी ने अपनी 160 165 वी पारी में ये मुकाम हासिल किया था वहीं रोहित ने 165 वी पारी में ये कारनामा किया है रोहित वन दे में 150 या उससे आधिक छके जड़ने वाले पांचवे भारत ये बलेबाज हैं उनसे पहले सचिन तेंदुल करने 348 वी सौरव गांगुली 226 वी योवराज सिंग ने 277 वी और महिंद्र सिंग दोनी ने 192 वी पारी में ये उपलब्धी हासिल की थी इस तरह रोहित ने दोनी का रिकॉड अपने नाम कर लिया है वर्ष 2017 एक हजार रन पांच शतक वंडे में अपनी 15 वी शतकिय पारी के दोरान रोहित ने साल 2017 में वंडे क्रिकेट में अपने एक हजार रन पूरे कर लिये वह विराट कोहली के अलावा विश्व में ऐसा करने वाले दूसरे बलेबाज हैं रोहित का साल 2017 में यह पांच वाशतक है ग्रीन पार्क से रोहित का रहा है खास कनेक्शन रोहित शर्मा और कानपुर के ग्रीन पार्क स्टेडियम का 150 का बेहद आनोखा कनेक्शन है साल 2015 में दक्षिन आफ्रीका के खिलाफ एसी मैदान पर रोहित ने 150 रन की पारी खेली थी और आज एसी मैदान पर वन डे करियर में 150 छके भी पूरे किये, रोहित 3 रन के अंतर से 150 रन बनाने से चूके गए, अगर वह 150 रन के आंगरे को पार कर लेते तो ये एक आनोखा हो सकता था, आपको ये विदियो पसंद आया तो शेयर और लाइक, कमेंट करें और ऐसे ही धमाकेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूले झाल